दोस्तों, सुबह की शुरुआत करते हैं और शुरुआत करते करते दोस्तों मैं आ गया हूँ सिटी सेंटर और सिटी सेंटर मेट्रो मेट्रो चल रही है दोस्तों, लेकिन यहाँ पर मुझे याद है कि अनगिनत फ़ूड स्टॉल लगते थे दोस्तों, पच्चीस रुपए छोले भटूरे, कचौड़ी, ये वो और न जाने कितने अनगिनत फ़ूड लगते थे दोस्तों। लेकिन अब यहाँ का जो माहौल है, देख, आप देख पा रहे होंगे कि कितना सूना हो गया है दोस्तों। स्टॉल के नाम पर दोस्तों मुझे सिर्फ़ एक ये स्टॉल के अलावा कुछ नज़र नहीं आ रहा दोस्तों, और ये बहुत ही अचंभे की बात है दोस्तों और सोचने वाली बात है। और दोस्तों मैं भी सोच में पड़ गया हूँ दोस्तों, और मैं सड़क के एक किनारे आ गया हूँ दोस्तों, और मैं बैठ गया हूँ थोड़ी देर के लिए, सोच रहा हूँ दोस्तों कि आखिर ये लोग कहाँ चले गए, इनकी अर्निंग किस तरीके से हो रही होगी दोस्तों, ये लोग क्या कर रहे होंगे दोस्तों। ऐसे अनगिनत लोग हैं दोस्तों हमारे आजू बाजू में, हमारे आसपास, तो कुछ अगर आपसे बन पड़े उनकी अर्निंग के लिए और ऐसे लोगों से कुछ अगर आपको लेना पड़े तो ज़रूर लीजिएगा दोस्तों, और आपको मिलेगा एंजॉय। दोस्तों किसी की बेवजह मदद करके एक्चुअली में मिसेज राजपूत कहती हैं कि सच्चा सुख और अनोखा आनंद मिलता है। तो दोस्तों ऐसे अनोखे आनंद का आनंद लीजिए दोस्तों और मदद करते रहिए। और अब चलते हैं एक नई मंजिल की तलाश में आगे की ओर। तो दोस्तों मैं एक बार फिर से आ गया हूं Enjoy Dil Se की किचन में। दोस्तों दिल के हाथों मजबूर, कुकिंग का प्यार। तो दोस्तों मैं लेकर आया हूं आज आलू, और आलू को दोस्तों मैंने धो लिया है और धोने के बाद सुखा लिया, और दोस्तों इसको गोल शेप में काटा है दोस्तों। और इसको दोस्तों मैं अब कर रहा हूं फ्राई। अब फ्राई क्यों कर रहा हूं दोस्तों, क्योंकि मुझे बनाना है दोस्तों आज jahangiri aloo methi. जी हाँ दोस्तों, नाम अटपटा और अजीब सा जरूर लगेगा, लेकिन जब दोस्तों स्वाद आएगा ना दोस्तों, तो आप भी कहेंगे वाह जनाब, वाह जनाब। और दोस्तों इसमें डाल दिया है मैंने हल्दी, और हल्दी से दोस्तों इसका रूप निखर आया दोस्तों। और दोस्तों ये है मेरी मेथी जो कि मैंने चौलाई के साथ ली थी दोस्तों, और अभी तक देखिए दोस्तों फ्रेश है दोस्तों। इसको धोकर वॉश कर कर काट लिया दोस्तों, और इसको भी दोस्तों हल्का सा फ्राई करेंगे दोस्तों। और फ्राई करने के बाद इसको भी निकाल लेंगे दोस्तों। आलू निकाल लिए, मेथी निकाल लिए दोस्तों। तो दोस्तों टमाटर काट लिए सिर्फ एक, और उसमें हल्दी, मिर्ची, नमक, धनिया सब कुछ डाल दिया दोस्तों। और प्याज के दोस्तों मैंने गोल छल्ले काट लिए, और गार्लिक भी ले लिया दोस्तों, और लहसुन भी ले लिया, और मिर्ची भी ले लिया दोस्तों, इनको भी काट लिया गया दोस्तों। और इंडिया की जान और अपने दिल्ली की शान खड़े मसाले दोस्तों, गार्लिक पेस्ट के साथ दोस्तों।
और दोस्तों अब हमारी कुकिंग तैयार करेंगे, कुकिंग की तैयारी करेंगे दोस्तों। और रिफाइंड डाल दिया गया दोस्तों, इसमें डाले सबसे पहले मैंने बड़ी इलायची और अपने खड़े मसाले दोस्तों। तो खड़े मसाले डालने के बाद दोस्तों हल्का सा वेट करेंगे दोस्तों। अब हल्का सा वेट शब्द कुछ ऐसा शब्द है दोस्तों जो कि बड़ा अजीब सा लग रहा होगा आपको सुनने में। तो दोस्तों अब अदरक के जो लच्छे हैं बिल्कुल जीनत अमान की जुल्फों की तरह दोस्तों इनको इस तेल के समुद्र में दोस्तों छोड़ दिया है और हल्का हल्का दोस्तों इनको भी फ्राई करेंगे दोस्तों। इसी स्टेज पे डाला गया है दोस्तों खड़े मसाले के बाद अदरक के लच्छे। जी हाँ,
जीनत अमान की जुल्फे गोल नहीं थी, उनके उस समय में स्ट्रेट बाल थे और जिसको रिबॉन्डिंग कहते थे, और प्याज के छल्ले नहीं है।
तो वो स्ट्रेट ही है, तो वो अदरक के लच्छे भी वैसे ही हैं।
हाँ, जीनत अमान जी के बाल उस समय भी बहुत स्ट्रेट थे,
और दोस्तों ये तीखी तीखी हरी मिर्च
बिना रिबॉन्डिंग के स्ट्रेट बाल।
जो कि मुस्कुरा रही है दोस्तों आजकल अपने रेट पर, क्योंकि बहुत महँगी है दोस्तों। और हरे धनिया साहब तो दिख ही नहीं रहे हैं दोस्तों आजकल मार्केट के अंदर, क्योंकि वो भी बहुत महँगा है दोस्तों। मैंने हरी मिर्ची मांगी थी भैया से और भैया ने सिर्फ मुझे दो दी थी दोस्तों, और दोनों की दोनों मैंने डाल दिए इसमें, क्योंकि मुझे बनाना है jahangiri aloo methi. बच्चे पीछे मुस्कुरा रहे हैं दोस्तों jahangiri aloo methi का नाम सुन के, क्योंकि आजकल मेरी रेसिपी दोस्तों कुछ इस तरीके बन रही है जैसे लैला मजनू, पाकीजा, और आज है jahangiri aloo methi. तो बच्चों को हँसी आ रही है दोस्तों। लेकिन कुल मिला के मैं आपको बताना चाहूंगा कि दोस्तों बड़े प्यार से बना रहा हूं, बड़े मोहब्बत से बना रहा हूं दोस्तों, और बिल्कुल ऐसे बना रहा हूं जैसे जहांगीर का darbar लगा करता था दोस्तों। और ये देखिए प्याज के लच्छे गोल गोल दोस्तों, जिस तरीके से मेरी बातें गोल होती है दोस्तों, उसी तरीके से मेरा प्याज भी गोल है दोस्तों। और इनको भी करेंगे दोस्तों फ्राई। मिसेस राजपूत चले गई हैं अभी बाहर की तरफ दोस्तों, और इसमें दोस्तों हमने डाल दिए अपने प्यार का तड़का दोस्तों। ये देखिए दोस्तों प्याज मेरा हो रहा है ब्राउन, और इसको थोड़ा साइड में करेंगे दोस्तों। और इसके बाद टमाटर और अपने मसाले जो भी इसमें मिक्स किए थे वो डाल दिए दोस्तों। और अब इनको मिक्स कर देंगे दोस्तों और चलाएंगे, दो मिनट के लिए पकाएंगे दोस्तों इनको अच्छी तरह से। और उसके बाद दोस्तों ये जो आलू मैंने गोल काटे थे और जिनको मैंने फ्राई किया था हल्दी डाल के, उनको इसमें मिला देंगे दोस्तों। अब उसके बाद दोस्तों ये जो मेथी हमने भून भून ली थी उसको भी हम इसमें मिक्स कर देंगे दोस्तों। और देखिए दोस्तों क्या लाजवाब बेहतरीन, और मिसेस राजपूत ने बना दिया पराठा, क्योंकि बेटा इस समय खाने के लिए जिद कर रहा है, उसकी शिफ्ट शुरू होने वाली है दोस्तों। और उसको इस समय पे इतनी जल्दी सिर्फ क्या करेंगे दोस्तों, हम एक पराठा लिया है, उसमें हमने आलू मेथी डाल दिया है दोस्तों अपना जहांगीरी, और उसका रोल बना रहे हैं दोस्तों। और रोल बना के दोस्तों उसके स्लाइस काट लेंगे दोस्तों, ताकि उसको खाने में इजी रहे, क्योंकि उसकी शिफ्ट शुरू होने वाली है दोस्तों, घर से काम चल रहा है दोस्तों, तो उसको भी इजी रहेगा।
और हमारे लिए भी इजी रहेगा दोस्तों, क्योंकि अभी एकदम से प्रिपरेशन करना, तैयार करना एकदम से आसान नहीं है, तो इसलिए उसका थोड़ा हल्का फुल्का स्नैक्स की तरह हो जाएगा दोस्तों।